श्रीमती सोनिया गांधी जी को सच बोलने की आदत डालनी चाहिए। चुनाव के दौरान जनता की आंखों में धूल झोंक करके अब ये देश की सत्ता नहीं हथिया पाएंगे। ये न्याय नहीं, भारत के प्रति अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जाति के प्रति, भारत की सनातन आस्था के प्रति अन्याय पत्र है। मुस्लिम लीग का एक नया वर्जन ये आया है कांग्रेस का घोषणा पत्र। देश की सबसे पुरानी राजनीतिक दल कांग्रेस का घोषणा पत्र मुस्लिम लीग का प्रतिनिधित्व करता हो, इससे ज्यादा शर्मनाक दूसरा नहीं हो सकता।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांग्रेस के घोषणा पत्र पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी मुस्लिम लीग का एक नया संस्करण है। वह कोई न्याय पत्र नहीं बल्कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ी जाति और सनातन धर्म के प्रति अन्याय पत्र है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग का नया संस्करण आ गया है। मुस्लिम लीग का प्रतिनिधित्व करने वाली देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी कांग्रेस के घोषणा पत्र से ज्यादा शर्मनाक कुछ नहीं हो सकता। योगी आदित्यनाथ ने आगे क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
कांग्रेस का manifesto क्या कहता है? manifesto ही विभाजनकारी है, भारत को वर्ग संघर्ष की ओर ले जाने वाला है। भारत में अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जाति के अधिकारों में सेंध लगाने वाला है। कांग्रेस के मंसूबे पूरे नहीं हो पाएंगे और कम से कम श्रीमती सोनिया गांधी जी को सच बोलने की आदत डालनी चाहिए। चुनाव के दौरान जनता की आंखों में धूल झोंक करके अब ये देश की सत्ता नहीं हथिया पाएंगे, क्योंकि पूरा देश मोदी जी के नेतृत्व में एक भारत श्रेष्ठ भारत के दर्शन कर रहा है और आत्मनिर्भर और विकसित भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए पूरा देश मोदी जी के नेतृत्व में कार्य करने के लिए आज एकजुट होकर के दिखाई दे रहा है। कांग्रेस को इस प्रकार का सफेद झूठ नहीं बोलना चाहिए।
सर, हम ये कह सकते हैं कि पूर्व में कांग्रेस की जो सरकारें रही, चाहे वो सिख आतंकवाद हो, उग्रवाद हो, नक्सलवाद हो, ये सब कुछ भी देश ने देखा है। आज जो नफरत की बात कर रहे हैं, 10 साल मोदी जी की सरकार पर जो सवाल,
कश्मीर में धारा 370 कश्मीर एक कांग्रेस ने लगाई थी। ओबीसी के आरक्षण में से कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में सेंध लगाने का काम कांग्रेस की सरकार ने किया है। तो और ओबीसी के अधिकारों पर पूरी तरह हनन है ये। देश के अंदर जाति राजनीति को क्षेत्र और भाषाई आधार पर समाज को बांटने की कुत्सित चेष्टा कांग्रेस ने की थी।
अपने manifesto में जिस प्रकार की बातों को कांग्रेस ने उल्लेख किया है, यह भारत की सनातन आस्था पर प्रहार तो है ही, समाज में वर्ग संघर्ष की स्थिति को पैदा करने वाला है। और मुझे लगता है कांग्रेस के मंसूबे भारत की जनता कभी पूरा नहीं होने देगी, क्योंकि विभाजनकारी जो राजनीति है यह किसी के हित में नहीं है। और मुझे लगता है कि आज जब विकसित भारत के लिए पूरा भारत, पूरी देश की जनता मोदी जी के नेतृत्व में संकल्पित होकर के भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को अपना समर्थन दे रही है, उन स्थितियों में अब कांग्रेस की दाल नहीं गलने वाली है।
सर, हम कह सकते हैं मिसेस गांधी जो एक बात वो कह रही हैं कि उनका न्याय पत्र जो है इस बात की गारंटी है, श्रमिकों को, महिलाओं को, आदिवासियों को, देश को सुरक्षा की गारंटी है। कितना आप लगता है कि जनता इस बात अब उनकी बात में आए?
देखिए, ये तो अपने आप में हास्यास्पद है। ये न्याय नहीं, भारत के प्रति अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जाति के प्रति, भारत की सनातन आस्था के प्रति अन्याय पत्र है। मुस्लिम लीग का एक नया वर्जन ये आया है कांग्रेस का घोषणा पत्र। देश की सबसे पुरानी राजनीतिक दल कांग्रेस का घोषणा पत्र मुस्लिम लीग का प्रतिनिधित्व करता हो, इससे ज्यादा शर्मनाक दूसरा नहीं हो सकता।